चलिए, अब सवाल उठता है पहेली के मन में, जरा उसको हम उत्तर देते हैं। पहेली जानना चाहती है कि हमारे भोजन का पौधे और जंतु के अलावा भी कोई अन्य स्रोत है? क्या हमारे पास कोई अन्य स्रोत है जो पौधे और जंतु के अलावा भी हो? नहीं बेटा, पौधे और जंतुओं के अलावा हमारे पास कोई और स्रोत नहीं है। हाँ, और कह सकते हैं हम जैसे कि मधुमक्खी का रस, जिसे आप शहद कहते हैं बेटा। शहद के लिए हमें मधुमक्खी की जरूरत होती है और मधुमक्खी कीट पतंगों में आता है, तो कीट पतंगों से भी हमें कहीं ना कहीं खाद्य पदार्थ मिल जाता है। क्लियर हो गया? तो वो जानवर में हम नहीं डालते हैं उसको, कीट पतंगों में डालते हैं, पर मोटा मोटा उसे हम जानवर में कह सकते हैं। तो हमारे पास मुख्य स्रोत के रूप में पौधे और जानवर हैं और कीट पतंगे हैं। अब कहता है क्रियाकलाप करते हैं। सारणी एक दशमलव तीन में हमने जो पदार्थों के बारे में जाना, उसके संगठकों के बारे में हमने जाना। चलिए जानते हैं कि उनके जो संगठक है वो पौधे के किस भाग से प्राप्त किए जाते हैं। यानी इस सारणी के अंदर हमने बस ये जाना कि चावल पौधे से प्राप्त होता है, पर पौधे के कौन से हिस्से से चावल प्राप्त होता है वो हमने यहाँ नहीं जाना। हमने उड़द की दाल को जाना कि उड़द की दाल जो है पौधों से प्राप्त होता है, पर वो पौधों का बीज है, जड़ है, फल है, शाखा है, तना है, पत्तियाँ हैं, कलियाँ हैं, क्या है हमने नहीं जाना। हमने सिर्फ जाना कि वो पौधों से प्राप्त होता है। यानी मोटे मोटे बात मैं बताऊँ आपको तो स्टार्टिंग हुई थी कहाँ से कि हमें भोज्य पदार्थ की आवश्यकता होती है। फिर हमने जाना कि भोज्य पदार्थ बनाने के लिए हमें संगठकों की आवश्यकता होती है। संगठक कहाँ से प्राप्त होते हैं? तो वो पौधे और जंतुओं से प्राप्त होते हैं, कुछ ऐसे भी हैं जो प्रकृति से प्राप्त होते हैं। फिर हमने ये जाना कि वो जो संगठक है वो पौधों से प्राप्त होते हैं, तो वो पौधे के किस भाग से प्राप्त होते हैं? क्या वो पौधों की जड़ों से प्राप्त होते हैं, क्या वो पौधों की शाखाओं से प्राप्त होते हैं, या फिर फल और फूल से? तो वही अब हम जानने वाले हैं इस गतिविधि के अंदर कि ऊपर जो आपने विभिन्न प्रकार के संगठक के बारे में लिखा वो पौधे के कौन से भाग से प्राप्त होता है, सारणी को बनाना है हमें, यानी कि इस सारणी को बनाकर सूचीबद्ध करना है कि पौधे के जो भाग हैं वो कौन-कौन से जिनका प्रयोग हम भोजन के संगठक के रूप में करते हैं। अब ये जो संगठक है ये कौन-कौन से हैं, वो हमारे यहाँ पर जो विभिन्न प्रकार की यहाँ पर जो खाद्य पदार्थ है वो दिए गए हैं। जैसे पहला खाद्य पदार्थ है जो है बैंगन का भरता। होप सो कि आप लोगों को अच्छा लगता हो, मुझे अच्छा लगता है भाई बैंगन का भरता, I like बैंगन का भरता। हो सकता है कि आप लोगों को भी पसंद हो बैंगन का भरता। तो अगर आप लोगों को बैंगन का भरता पसंद है तो आपको पता होना चाहिए कि उसमें कौन-कौन सी चीजें डालती है। तो बैंगन के भरते में बेटा हम तेल डालते हैं, बैंगन के भरते में मिर्च मसाले डाले जाते हैं, नमक डाला जाता है, और बैंगन के भरते में हम बैंगन का प्रयोग करते हैं। लेकिन यहाँ पर आप टाइटल में देखो ऊपर क्या लिखा हुआ है। टाइटल में लिखा है bhojan ke roop mein paudhe ke bhaag, यानी हमें तेल के बारे में चर्चा करना है, लेकिन हमें पानी के बारे में चर्चा नहीं करना, क्योंकि पानी पौधे से प्राप्त नहीं होता। तो हमें इस तालिका में किसके बारे में चर्चा करना है, जो सिर्फ और सिर्फ बेटा पौधे से प्राप्त है। अगर पौधे से प्राप्त है तो हमने वो चीज यहाँ पर लिख देनी है, जंतुओं से प्राप्त है तो हमने वो भी लिख देनी है। तो यहाँ पर कह रहा है पौधे के रूप में, जो bhojan ke roop mein paudhe का भाग, तो यहाँ पर हमारे पास बैंगन का भरता है जिसमें हमें बैंगन चाहिए और मिर्च मसाले चाहिए। नमक इसमें नहीं डालेंगे बेटा क्योंकि नमक पौधे से प्राप्त नहीं होता, मिर्च मसाले हमें पौधे से प्राप्त होता है। तो यहाँ पर बैंगन बैंगन क्या है बेटा? बैंगन हमारा फल है, फल, बैंगन फल में आता है। मतलब बैंगन हालाँकि सब्ज़ी है लेकिन पौधे का वो फल वाला हिस्सा होता है। पौधे के हिस्से में ना, भाग में कहीं पर भी आपने सब्ज़ी लिखा हुआ नहीं देखा होगा, यहाँ पर है क्या सब्ज़ी? नहीं ना। तो सब्ज़ी भी अपने आप में फल ही है क्योंकि वो फल है, फल स्वरूप, निष्कर्ष। और मिर्च मसाले भी हमारे क्या हैं? फल हैं, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं तेल की, ठीक है, जो तेल इस्तेमाल किया जाता है बेटा, वो तेल मूंगफली से बनता है, सरसों से बनता है, सोयाबीन से बनता है या अन्य पौधे से भी बन जाता है। तो वो बेटा आपको जरूरत होगी तो यहाँ पर लिख देंगे बीज, क्योंकि ये सभी बीज हैं। मूंगफली भी बीज है बेटा, सरसों भी बीज है, सोयाबीन भी बीज है, तो ये सभी के सभी बीज हैं। तो बैंगन का भरता बनाने के लिए मुख्य रूप से जो पौधे से प्राप्त चीजें थी वो ये थी, ठीक है। बैंगन चाहिए, मिर्च मसाले चाहिए, तेल चाहिए। नमक नहीं लिखेंगे, पानी अगर चाहिए तो पानी नहीं लिखेंगे, वैसे पानी चाहिए नहीं होता उसमें, पर लिखेंगे भी नहीं वैसे भी। उसके बाद मान लीजिए मुझे भिंडी की सब्जी बनानी है, ठीक है भाई, भिंडी की सब्जी बनाने के लिए मुझे क्या चाहिए? मिर्च मसाले चाहिए और भिंडी चाहिए, है ना, और तेल चाहिए। तो यहाँ पर तेल भी लिख सकते हो, अलग से ऐड कर लेना बेटा तेल। तो यहाँ पर आपने लिखा भिंडी, ठीक है, उसके बाद मिर्च मसाले और फिर यहाँ पर लिख देंगे बेटा तेल, ठीक है। अब आपका भिंडी भी फल है, मिर्च मसाले भी फल है, और जो तेल है बेटा वो क्या है? बीज, बीज से प्राप्त होता है तेल। तो इस प्रकार से आप कर सकते हैं। क्लियर हो गया। तेल में आप लिख सकते हो कहाँ से प्राप्त होता है, तो मूंगफली से, सरसों से। अगर आप घी लिखते हो बेटा तो घी फिर जंतुओं का आ जाता है, तो आप यहाँ पर घी नहीं लिख सकते हो क्योंकि आपको सिर्फ और सिर्फ पौधे के बारे में बता। उसके बाद मुझे बनाना है मूली के पराठे। मूली के पराठे बनाने के लिए बेटा मुझे मसाले चाहिए, आटा चाहिए और मूली चाहिए। मूली बेटा क्या होता है, अपने आप में मूली जो है वो जड़ है। यहाँ पर बेटा तना लिखा हुआ है, यहाँ पर मूली की जगह जहाँ पर जड़ लिख लेना, मूली जो है वो जड़ होता है, मिसप्रिंट हो गई है, जड़। और मसाले बेटा फल है और आटा जो है बेटा वो अनाज यानी बीज है। समझ में आ गया। तो इस तरीके से आप ये तालिका भर लें।